मेडिसिन और हेल्थ से संबंधित जानकारी के लिए सब्सक्राइब करें MirzaAsfak के चैनल को और बेल आइकन दबाएं लेटेस्ट नोटिफिकेशन के लिए।
नमस्कार, आदाब। आज की वीडियो में बात करेंगे OPD और IPD के बारे में। जब भी आप हॉस्पिटल जाते हैं तो ये दोनों वर्ड्स को ज़रूर देखे होंगे। तो इस वीडियो में समझ लेते हैं कि इन दोनों में क्या अंतर है। OPD की जो full form होती है वह है Out patient Department और IPD की full form in patient department होती है। OPD के अंदर पेशेंट को भर्ती नहीं किया जाता है, लेकिन जो IPD पेशेंट होता है उसको हॉस्पिटल के अंदर भर्ती होना पड़ता है। OPD department में पेशेंट अपनी बीमारी को डायग्नोस्ट कराता है कि उसे क्या बीमारी है, देन डॉक्टर उसे ट्रीटमेंट लिख देते हैं और पेशेंट अपने घर चला जाता है। उसे हॉस्पिटल में भर्ती होने की ज़रूरत नहीं होती है। जबकि IPD department में बीमारी को डायग्नोस्ट किया जाता है, देन पेशेंट को एडमिट कर लिया जाता है और वह पेशेंट डॉक्टर और नर्सिंग स्टाफ के केयर में रहता है। जब भी किसी मरीज को सर्जरी कराना होता है या उसे एक्सीडेंट हुई रहती है या सीवियर डिजीज़ हो तो पेशेंट को हॉस्पिटल में भर्ती करा लिया जाता है, जिससे उसे 24 घंटे केयर मिलती है। नेक्स्ट जो डिफरेंस है वह है बिल पेमेंट का। तो OPD में बिल पेमेंट IPD के तुलना में काफ़ी कम लगते हैं। ये थी जानकारी IPD और OPD के बारे में। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो इस वीडियो को लाइक करें और अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करें। धन्यवाद।